गेहूं का जो ज्वारा होता है, यानी गेहूं जब पैदा होता है और छोटे होते हैं तो उस समय जो उसका पौधा होता है उसको पीस कर पीने से काफ़ी सारी की तरह की आपको लाभ होते हैं। ये एक संजीवनी बूटी की तरह भी काम करता है। कई बार ये देखा गया है कि जब हमें पोषक तत्वों या कोई साधारण रोग हो जाता है तो हम उसमें गेहूं के ज्वारे को पीस कर पीते हैं और सबसे ज़्यादा इसमें क्लोरोफिल पाया जाता है। ये एक ऐसा तत्व है जिसको केंद्रीय सूर्य शक्ति भी कहा गया है शास्त्रों में। गेहूं का ज्वारा पीने से आपको रक्त और रक्त संबंधी जितने भी तरह के रोग होते हैं, जैसे कि प्लेटलेट्स कम होना या हीमोग्लोबिन कम होना, साथ ही रक्त की कमी, उच्च रक्तचाप, सर्दी, अस्थमा, सूजन, दांत और मसूड़ों से खून आना, चर्म रोग, कान के रोग, थायराइड वाले कोई भी रोग होता है और ख़ास तौर से अगर आपको रक्त यानी ब्लड से रिलेटेड कोई भी समस्या हो जाती है तो उसमें ये काफ़ी ज़्यादा काम आता है। आप इसको कोई भी अगर आपकी चिकित्सा पद्धति से कोई भी इलाज चल रहा है तो बिना उस इलाज को रोके, बिना उस दवाई को रोके भी आप गेहूं का जो ज्वारा है उसका रस पी सकते हैं और इससे कोई भी नुकसान नहीं होता। हीमोग्लोबिन रक्त में पाया जाने वाला एक प्रमुख तत्व होता है और इसको बढ़ाने में गेहूं का ज्वारा काफ़ी ज़्यादा काम करता है। ये आपकी अगर पाचन समस्या है आपको और आपको कोई रक्त से संबंधित बीमारी है तो भी उसमें अच्छी तरह से काम कर जाता है। शास्त्रों में ऐसा लिखा गया है। इससे आपकी पाचन संबंधी जो चीज़ें हैं वो भी काफ़ी हद तक सही हो जाती हैं। आज के समय में इसका सबसे ज़्यादा उपयोग अगर आपको प्लेटलेट्स कम है उसमें किया जा रहा है। अगर आप ये बहुत ही फेमस हो चुका है, अगर आपको प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं और दवाइयों से भी नहीं बढ़ती तो आप इसका जो ज्वारा है यानी छोटा है उसको पीस कर पी सकते हैं, तो उससे सात से दस दिनों में आपको काफ़ी बेहतर रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। साथ ही अगर हीमोग्लोबिन कम है तो उसमें भी ये काफ़ी सहायता करता है। अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आपको ये पीना है तो कोई समस्या नहीं है, कोई दिक्कत नहीं होगी, आप इसको पी सकते हैं। ऐसा हर जगह लिखा हुआ है और आप किसी भी डॉक्टर या आप किसी भी औषधिचार्य से पूछ सकते हैं।